Hello friends, this is S P Singh and welcome to Smarter EveryDay. प्यारे दोस्तों, बात करेंगे BEd 3RD SEMESTER according to Kanpur University में जो आपका सेकंड PAPER है गाइडेंस एंड काउंसलिंग का, यानी कि निर्देशन एवं परामर्श, उसके आज हम लोग जो आपका प्रीवियस ईयर क्वेश्चन PAPER, यानी कि जो पिछले साल क्वेश्चंस आपके पूछे गए हैं PAPER में, उनको हम लोग डिस्कस करेंगे। जो हमारा अपना कंटेंट है उससे हम लोग और जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की सीरीज है वो सब कंप्लीट कर चुके हैं। अब हम लोग जो आपका क्वेश्चन बैंक आता है उससे ये क्वेश्चन कवर कर रहे हैं। ठीक है, आपके तीन क्वेश्चन मैंने इसमें लिए हैं 2023 के, जो पीछे पिछले साल पूछे गए हैं, और इन क्वेश्चंस को बहुत अच्छे से हम लोग कवर करेंगे, आराम से पढ़ेंगे इसको। ठीक है, सारे क्वेश्चन 2023 के जो पिछले, जो पिछले साल पूछे गए क्वेश्चंस हैं। आइए समझते हैं। देखिए, पहला क्वेश्चन आपके सामने, क्वेश्चन कहता है साक्षात्कार विधि के मुख्य उपयोगों के बारे में संक्षेप में लिखे, यानी कि 5 नंबर में क्वेश्चन ये आया है। साक्षात्कार विधि जो इंटरव्यू मेथड होता है, इसके मुख्य उपयोग कौन-कौन से हैं। ये आपका पिछले साल का क्वेश्चन PAPER है, थोड़ा सा ब्लर दिखाई दे रहा होगा आपको क्योंकि इसकी क्वालिटी ठीक नहीं है, और जिस बच्चे ने मुझे भेजा है तो उन्होंने फ़ोटो नहीं लिया होगा सही से। 2022-23 का क्वेश्चन PAPER है। यहाँ पे ये क्वेश्चन होगा, ये, ये कहाँ गया, कहाँ, ये रहा क्वेश्चन। ये पूछा गया है साक्षात्कार विधि का परामर्श में उपयोग बताइए, और वहाँ पे है क्वेश्चन कि साक्षात्कार विधि का उपयोग बताइए। तो आपको ये उपयोग परामर्श में ही बताना है कि जो काउंसलिंग होती है उसमें इंटरव्यू मेथड का क्या यूज होता है, ये आपको संक्षेप में बताना है। आइए आगे बढ़ते हैं, समझते हैं इसको। देखिए, साक्षात्कार क्या है, इंटरव्यू होता है। राइट स्टोन और क्रो एंड क्रो ने साक्षात्कार के निम्नलिखित उपयोग बताए हैं। क्या बताए हैं? नंबर एक, तो ये विधि समस्या के उचित समाधान में सहायता करती है, क्योंकि इंटरव्यू होता है, सामने बैठ करके बातचीत होती है, आप सामने अपनी प्रॉब्लम को बताते हैं तो सामने वाला दूसरा जो है वो आपकी प्रॉब्लम को सॉल्व करने के तरीके बता सकता है, उचित समाधान हो जाएगा। इस विधि में अत्यधिक लचीली होने के कारण इसमें आवश्यकता के हिसाब से चेंजेस भी लाए जा सकते हैं। ये विधि विषय में सूझ उत्पन्न करने में उपयोगी होती है। किसी चीज़ को देखने का हमारा पॉइंट ऑफ व्यू क्या है और उसके प्रति आ, मतलब हम कितनी जल्दी हमारे दिमाग में क्वेश्चन के प्रति आंसर आएगा, या किसी प्रॉब्लम के प्रॉब्लम को हम किन किन तरीकों से सॉल्व करने के विचार हमारे दिमाग में आएंगे, ये सब चीज़ें हम यहाँ से सीखते हैं। ये विधि विषयी में आत्मविश्वास, विषयी कौन है यहाँ पे, यहाँ पे विषयी का मतलब है जो बालक है, ठीक है, जो प्रयोज्य है, तो आप यहाँ पे समझिए विद्यार्थी। ये विधि बालक में आत्मविश्वास और आत्मनिर्भरता की भावना भी पैदा करती है जिसका इंटरव्यू लिया जा रहा है। ये एडजस्टमेंट स्थापित करने की सबसे सटीक विधि मानी जाती है। इस विधि के द्वारा निदान और उपचार दोनों ही संभव हैं। ओके, ये विधि बालक के संबंध में संपूर्ण सूचनाएं प्राप्त करने में उपयुक्त है, और यानी कि जिसका भी इंटरव्यू लिया जा रहा है, जो भी बालक है, जो भी व्यक्ति है, उसके बारे में पूरी जानकारी प्राप्त करने में उपयुक्त है, उचित है। इस विधि से ये सरलतापूर्वक पता चल जाता है कि बालक की समस्या कब और किन कारणों से उत्पन्न हुई और किस स्थिति में ये प्रॉब्लम क्रिएट हुई। इस विधि के द्वारा विषयी को यानी बालक को अपनी समस्याएं प्रकट करने का उचित अवसर भी मिलता है और वो अपनी प्रॉब्लम को सॉल्व भी कर सकता है। इस विधि के द्वारा बालक की समस्या से संबंधित आंतरिक कारणों की भी जांच की जा सकती है कि इसके जो आंतरिक रीजंस हैं वो क्यों हैं, वो कारण कहाँ से आए। ठीक है, तो इस तरीके से ये क्वेश्चन हमारा छोटा सा क्वेश्चन था 5 नंबर में और ये कवर हो गया, वेरी सिंपल क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन कहता है परामर्श और निर्देशन में कौन-कौन से मुख्य अंतर पाए जाते हैं। भाई पूरी किताब, पूरा सब्जेक्ट आपका दो ही चीज़ों पर तो डिपेंड है, एक हो गया काउंसलिंग, एक हो गया गाइडेंस। ओके, इन दोनों में अंतर क्या है संक्षेप में बताना, यानी कि 5 नंबर का क्वेश्चन है आपका। देखिए, परामर्श निर्देशन कार्यक्रम का एक अंग है, उसे निर्देशन का पर्यायवाची मानना एक भूल है, यानी कि निर्देशन का पर्यायवाची नहीं कह सकते, अंग है, पार्ट है। ठीक है, क्या है, एक पार्ट है, सिनोनियम नहीं है। परामर्श और निर्देशन के बीच निम्नलिखित अंतर पाए जाते हैं। क्या? नंबर 1 तो परामर्श निर्देशन कार्यक्रम का केवल एक अंग मात्र है जो अत्यंत महत्वपूर्ण है। वास्तव में उसे निर्देशन की एक विधि कहा जा सकता है। जो परामर्श है वो निर्देशन का ही एक मेथड है, एक पार्ट है, not a synonym. परामर्श का संबंध केवल एक व्यक्ति से होता है, यानी कि अगर हम किसी को किसी बात को लेकर के परामर्श दे रहे हैं, सलाह दे रहे हैं, तो सिर्फ एक व्यक्ति को लेकर के हम उसको व्यक्तिगत परामर्श दे सकते हैं। लेकिन निर्देशन का संबंध व्यक्तियों की समस्याओं से हो सकता है, ठीक है, ग्रुप से हो सकता है, समूह से हो सकता है। परामर्श का संबंध केवल व्यक्ति की व्यक्तिगत समस्याओं से होता है कि उसकी व्यक्तिगत समस्याएं क्या हैं, यानी कि पर्सनल प्रॉब्लम्स। निर्देशन का संबंध व्यक्ति की अन्य समस्याओं से भी हो सकता है। निर्देशन जो है हो सकता है घर परिवार की समस्या हो, व्यवसाय से संबंधित समस्या हो, शिक्षा से संबंधित समस्या हो, समाज से संबंधित समस्या हो, लेकिन परामर्श जो है सिर्फ व्यक्तिगत समस्याओं पर फोकस करता है। परामर्श की प्रक्रिया की तुलना में निर्देशन की प्रक्रिया अधिक व्यापक है, क्योंकि निर्देशन में परामर्श भी शामिल होता है। कुछ अन्य भी अंतर हैं, जैसे निर्देशक की अपेक्षाकृत परामर्शदाता को अधिक निष्ठावान, कुशल, दूरदर्शी, नम्र और कार्य के प्रति लगन का होना अति आवश्यक है। जो निर्देशक है, जो गाइडेंस देने वाला है, उसकी अपेक्षा जो परामर्श देने वाला है उसको अधिक निष्ठावान होना चाहिए निर्देशक की अपेक्षा, अधिक कुशल होना चाहिए परामर्शदाता को निर्देशक की अपेक्षा, दूर की सोचने वाला हो, नम्र भाव वाला हो और जो भी काम करे उसके उसके प्रति उसे लगन होनी चाहिए, क्योंकि ऐसे गुणों से संपन्न व्यक्ति ही व्यक्ति की व्यक्तिगत भिन्नताओं को जान करके उसकी समस्या को अच्छी तरह से समझ पाएगा, मनोवैज्ञानिक ढंग से विश्लेषण कर सकेगा और परामर्श प्रार्थी की शक्तियों का विकास करते हुए उसे निर्णय लेने के योग्य और समस्या समाधान करने के योग्य भी बना सकेगा। वैसे व्यवहार कुशलता, दूरदर्शिता और प्रशिक्षित होना तो निर्देशक के लिए भी आवश्यक है, पर क्योंकि परामर्शदाता व्यक्तिगत समस्याओं को व्यक्तिगत स्तर पर समाधान करने में सहायता करता है, यानी कि जो परामर्शदाता है वो व्यक्तिगत समस्याओं को व्यक्तिगत स्तर पर समाधान करने में सहायता करता है, तो इस तरीके से उपयुक्त गुणों का परामर्शदाता में अधिक मात्रा में पाया जाना जरूरी है। ये आपने समझा कि जो अंतर है वो निर्देशन और परामर्श में होते हैं। जो यानी कि जो निर्देशन है वो बड़े लेवल पे होता है, परामर्श का जो क्षेत्र है वो संकुचित है। परामर्श जो है पर्सनली होता है और जो निर्देशन है वो आपका ग्रुप में भी हो सकता है। अगला क्वेश्चन, परामर्श से आपका क्या अभिप्राय है? 2023 में पूछा गया क्वेश्चन है, यानी कि परामर्श का अर्थ एवं परिभाषा बताइए। ये भी क्वेश्चन आपका ये हो सकता है। आइए फटाफट एक बार समझ लेते हैं, रिवीजन ही तो कर रहा है, फटाफट कर लेते हैं। परामर्श को निर्देशन सेवाओं में विशिष्ट स्थान प्राप्त है। परामर्श यानी कि काउंसलिंग को निर्देशनवादियों का हृदय कहा जाता है। It is a heart. अन्य शब्दों में कह सकते हैं कि यदि समस्त निर्देशन कार्य एक शरीर है तो परामर्श उसका हृदय है। परामर्श के बिना निर्देशन कार्य हो ही नहीं सकता। परामर्श के बिना निर्देशन नहीं हो सकता, क्योंकि निर्देशन में परामर्श शामिल है। बालक के व्यक्तिगत, बौद्धिक और भावनात्मक संतुलन को बनाए रखने के लिए परामर्श बहुत जरूरी है। वर्तमान समाज आर्थिक, सामाजिक, राजनैतिक, धार्मिक और व्यावसायिक रूप से अत्यंत जटिल हो गया है, जिसके कारण परामर्श का महत्व दिन प्रतिदिन बढ़ता जा रहा है। विद्यालय स्तर पर बालकों की बढ़ती हुई समस्याओं, किशोरावस्था तथा समस्यात्मक बालकों की समस्याओं को देखते हुए विद्यालयों में परामर्श सेवाओं पर जोर दिया जा रहा है। इसके अतिरिक्त आज के इस नैतिकता के हार्श युग में, जिसमें नैतिकता खत्म होती नजर आ रही है, नैतिकता जो है समाप्ति की तरफ है, जबकि अविश्वास का अंधकार चारों ओर क्या है, फैला हुआ है, चारों ओर से मानव प्राणी को दिशाहीन बना करके भटकाता जा रहा है और वो जीवन के परंपरागत मूल्यों को छोड़ करके आधारहीन होकर के खड़ा है। ऐसी असमंजस की परिस्थितियों में मानव को सांत्वना और धैर्य तथा सही मार्गदर्शन का काम कौन करता है? परामर्शदाता करता है। वो भटके हुए व्यक्ति को सही राह दिखाने का काम करता है। प्रॉपर तरीके से अर्थ की बात करें तो परामर्श जो शब्द है वो दो व्यक्तियों के संपर्क को व्यक्त करता है, यानी कि परामर्श दो व्यक्तियों के बीच ही हो सकता है। एक परामर्श देने वाला होता है, एक प-, एक परामर्श लेने वाला होता है, एक दाता होता है, एक प्रार्थी होता है।
परामर्श प्रक्रिया में एक परामर्श देने वाला और दूसरा परामर्श चाहने वाला या परामर्श प्रार्थी होता है। परामर्श की प्रक्रिया के अंतर्गत उन सभी प्रकार की स्थितियों का समावेश होता है जिनमें परामर्शदाता परामर्श चाहने वाले यानी कि परामर्श प्रार्थी की समस्या को समझने का प्रयास करता है। उसके बारे में परामर्शदाता और परामर्श चाहने वाले दोनों के बीच विचारों का आदान प्रदान और पारस्परिक बातचीत होती है और अंत में परामर्श चाहने वाले अर्थात परामर्श प्रार्थी की समस्या का समाधान करने में परामर्शदाता क्या करता है, सहायता भी करता है। छोटा सा क्वेश्चन था, संक्षेप में आंसर देना था, पाँच नंबर हमारे यहाँ तक पूरे हुए। अगला क्वेश्चन 2023 में पूछा गया क्वेश्चन है, बहुत इंपॉर्टेंट है। हालांकि क्वेश्चन तो यही कह रहा है कि परामर्श क्या है, ये तो हमने समझ लिया, लेकिन इसके उद्देश्य क्या हैं, सिद्धांत क्या हैं, इसकी विशेषताएं क्या हैं, ये तीन चीज़ें यहाँ पे हम समझेंगे, उद्देश्य, सिद्धांत और विशेषताएं। क्वेश्चन 2023 में लॉन्ग क्वेश्चन आपका ये पूछा गया है। अगर मैं क्वेश्चन पेपर में दिखाऊं तो ये रहा आपके सामने क्वेश्चन। परामर्श का अर्थ क्या है, उद्देश्य क्या है, क्षेत्र क्या है, विशेषताएं क्या हैं का वर्णन कीजिए, निर्देशन और परामर्श के बीच में अंतर भी बताइए। अंतर तो हम पढ़ चुके हैं, बाकी चीज़ें समझ लेते हैं, ठीक है। चलिए, परामर्श का अर्थ हम पढ़ चुके हैं, आगे बढ़ते हैं, परामर्श की परिभाषाएं पढ़ लेते हैं। चलिए, परामर्श की परिभाषाएं क्या होती हैं, कैसे डिफाइन करेंगे हम परामर्श को। जॉन्स के अकॉर्डिंग साक्षात्कार के समान परामर्श में आमने सामने का व्यक्ति से व्यक्ति का संपर्क होता है, ठीक है। बोर्डिन के अकॉर्डिंग परामर्श साक्षात्कार विधि के द्वारा किसी व्यक्ति को अपनी समस्याओं का समाधान करने में सहायता देने की एक प्रक्रिया है। हम्फ्री एवं ट्रैक्सलर के अकॉर्डिंग परामर्श विद्यालय और अन्य संस्थाओं के कर्मचारियों की सेवाओं का व्यक्तियों की समस्याओं के लिए किया जाने वाला उपयोग है। रॉबिन्स के शब्दों में कहा गया है, परामर्श में वे सभी परिस्थितियां सम्मिलित कर ली जाती हैं जिनसे परामर्श प्रार्थी अपने आप को वातावरण के अनुसार समायोजित करने में सहायता प्राप्त करता है। परामर्श में दो व्यक्तियों का संबंध होता है, परामर्शदाता और परामर्श प्रार्थी। मॉयर्स के अकॉर्डिंग कहा गया है, परामर्श का अभिप्राय है दो व्यक्तियों का संपर्क जिसमें एक व्यक्ति को किसी प्रकार की सहायता दी जाती है। तो हम कह सकते हैं कि परामर्श जो है वो मुख्य रूप से दो व्यक्तियों के बीच संपर्क है, जिसके अंतर्गत एक व्यक्ति दूसरे व्यक्ति को समझने में सहायता देता है। परामर्श की प्रक्रिया में परामर्शदाता और परामर्श चाहने वाला यानी कि परामर्श प्रार्थी दोनों आमने सामने होते हैं और परामर्शदाता परामर्श प्रार्थी को उसकी समस्याओं का समाधान ढूंढने में सहायता भी देता है, ठीक है। तो इस तरीके से ऊपर जो परिभाषाएं दी गई हैं उनके बेस पे हम कह सकते हैं कि परामर्श प्रक्रिया में दो व्यक्तियों का संपर्क होता है, परामर्शदाता और परामर्श प्रार्थी के बीच विचार विमर्श के अनेक साधन हो सकते हैं। परामर्श के कार्य के लिए प्रशिक्षित और अनुभवी व्यक्ति का होना जरूरी है, वेल ट्रेंड हो, एक्सपीरियंस होल्डर होना चाहिए। अच्छा, अब परामर्श की कुछ विशेषताएं हैं, चलिए विशेषताएं समझ लेते हैं।
विभिन्न विद्वानों ने परामर्श की बहुत सारी विशेषताएं बताई हैं। नंबर एक, परामर्श में किसी व्यक्ति की समस्याओं का समाधान नहीं किया जाता कि आप प्रॉब्लम लेके आए और हमने आपकी प्रॉब्लम को सॉल्व कर दिया। अगर हम परामर्शदाता हैं तो ऐसा नहीं है, प्रॉब्लम सॉल्व नहीं की जाती, उसे अपनी समस्या का समाधान करने में सहायता दी जाती है। क्योंकि हम आपकी उंगली पकड़ करके मंजिल तक नहीं ले जाएंगे, हम वहां तक पहुंचाने का रास्ता आपको बता देंगे कि भैया इस रास्ते से गुजरोगे तो मंजिल पे पहुंच जाओगे। ऐसा नहीं कि आप प्रॉब्लम लेके आए, हम उंगली पकड़ के आपको चल दिए कि आओ चलो प्रॉब्लम तुम्हारी सॉल्व करते हैं, ऐसा नहीं है। परामर्श में केवल दो व्यक्तियों का संपर्क होता है। यदि दो से अधिक व्यक्ति उसमें शामिल हो तो उससे हम परामर्श नहीं कह सकते, गाइडेंस कह सकते हैं। परामर्श सलाह देना नहीं है, ना ही परामर्शदाता के द्वारा परामर्श प्रार्थी के लिए किसी प्रकार का निर्णय करना है। निर्णय को तो वो स्वयं व्यक्ति या परामर्श प्रार्थी पर छोड़ देता है। जैसे मैंने आज ही आपको, यानी कि परामर्शदाता जो है, ऐसा नहीं कि वो डिसीजन उसने दे दिया, निर्णय दे दिया कि तुम्हें ये करना है, नहीं, सलाह दे देता है कि भैया ऐसा तुम कर सकते हो, ठीक है। फिक्स नहीं है कि तुम, मतलब श्योर नहीं है कि तुम यही करो, निर्णय थोपता नहीं है परामर्शदाता, ठीक है, रास्ता बता देगा। बाकी जरूरी नहीं कि तुम, जैसे हमने आज वीडियो बनाया जिसमें मैंने बताया कि तुम कैसे अच्छे मार्क्स गेन कर सकते हो, तो हमने आप पर थोपा तो नहीं है, हमने बता दिया आपको कि आप इस तरीके से अच्छे मार्क्स गेन कर सकते हैं। अब उसको आप माने या ना माने, उन टिप्स को आप फॉलो करें या ना करें, ये आप पर डिपेंड करता है ना। निर्णय आपको लेना है, ठीक है, परामर्श प्रार्थी पर छोड़ दिया जाता है निर्णय। परामर्श में व्यक्ति को दी जाने वाली सहायता प्रत्यक्ष सलाह या उपयोगी सूचना प्रदान करके नहीं, बल्कि प्रशिक्षित परामर्शदाता के द्वारा व्यक्तिगत मुलाकातों के द्वारा दी जाती है। परामर्श की प्रक्रिया की समाप्ति उसी समय हो जाती है जब परामर्शदाता व्यक्ति को किसी निर्णय पर पहुंचने में सहायता देता है। परामर्श, परामर्श के कुछ उद्देश्य भी होते हैं, जैसे रॉबर्ट्स के अनुसार परामर्श के उद्देश्य सबने अपना अलग-अलग बताया है। रॉबर्ट्स के अनुसार परामर्श के उद्देश्य हैं, नंबर एक, व्यक्ति को अपनी समस्याओं के स्वयं समाधान की योजनाएं बनाने में सहायता देना, व्यक्ति को खुद से संबंधित तथ्यों की व्याख्या करने में सहायता देना, व्यक्ति को अपनी योजनाओं को पूरा करने की दिशा में कार्य प्रारंभ करने में सहायता देना, व्यक्ति की शिक्षा से संबंधित, व्यवसाय से संबंधित व्यक्तिगत समस्याओं को समझने में सहायता देना, व्यक्ति को अपनी योजनाओं में आवश्यक फेरबदल करने में सहायता देना। ये रॉबर्ट्स ने बताया है कि परामर्श का ये उद्देश्य होता है। चलिए हार्डी की बात भी सुन लेते हैं। हार्डी क्या कहते हैं कि परामर्श के क्या उद्देश्य हैं। ये कहते हैं कि व्यक्ति को खुद के विकास से संबंधित उद्देश्यों को प्राप्त करने में सहायता देना परामर्श का काम है। व्यक्ति को अपने समाज में उचित समझे जाने वाले ज्ञान, दृष्टिकोणों और कुशलताओं को प्राप्त करने में सहायता प्रदान करना है। पारिवारिक जीवन, व्यवसाय और नागरिकता से संबंधित क्षेत्रों में व्यक्ति को अपने उद्देश्यों को निर्धारित करने में सहायता करना परामर्श का उद्देश्य है। आगे बढ़ते हैं।
थट और गेर विरच ने परामर्श के उद्देश्यों को बहुत कम शब्दों में कह दिया। ये कहते हैं परामर्श का उद्देश्य छात्रों को अपनी समस्याओं का समाधान करने में इस प्रकार सहायता देने के अवसर प्रदान करना है जिससे कि किसी प्रकार की सहायता के बिना समस्याओं का समाधान करने की उनकी योग्यता का विकास हो जाए। तो ये हम समझ रहे थे। अच्छा, अमेरिकन मनोवैज्ञानिक संघ ने भी अपनी अलग बात कही है, इन्होंने परामर्श के अलग उद्देश्य बताए हैं। ये कहते हैं परामर्श प्रार्थी के द्वारा अपनी क्षमताओं, अभिप्रेरकों और आत्मदृष्टिकोणों की यथार्थ स्वीकृति ही परामर्शदाता का उद्देश्य है। परामर्श प्रार्थी के द्वारा सामाजिक, आर्थिक, व्यावसायिक परिवेश के साथ तर्कसंगत सामंजस्य की प्राप्ति, व्यक्तिगत भिन्नताओं की समाज के द्वारा स्वीकृति और समुदाय, रोजगार, वैवाहिक संबंधी के क्षेत्र में उनका निहितार्थ, यही परामर्श का उद्देश्य है कि विवाह से संबंधित भी सलाह मशवरा हो सकता है। उपयुक्त लक्षणों के विश्लेषण के आधार पर निम्न बिंदु ध्यान में आते हैं। अगर इस सब का एनालिसिस करें तो हम ये कहेंगे कि परामर्श का लक्ष्य व्यक्ति को अपने संबंधों में सही मूल्यांकन प्राप्त करना है, व्यक्ति को अपने परिवेश के साथ सामंजस्य स्थापित करना है, समाज के साथ एडजस्टमेंट करना है, समाज में उपलब्ध आर्थिक एवं व्यावसायिक क्षेत्रों एवं संभावनाओं को उसे अपनी योग्यताओं एवं सीमाओं के संदर्भ में देखना है, व्यक्ति के मानसिक स्वास्थ्य के लिए जीवन के विभिन्न क्षेत्रों में उसका सामंजस्य वास्तविक धरातल पर करना है। तो इस तरीके से हमने समझा कि जो परामर्श है उसके उद्देश्य क्या होते हैं। अब आप जो है वहाँ पे अगर अलग-अलग आपसे क्वेश्चन में पूछ ले कि इनके अनुसार उद्देश्य क्या है तो आप लिखेंगे, नहीं तो कॉमन लिख देंगे, ठीक है, मिला करके कोई दिक्कत नहीं है। परामर्श के कुछ सिद्धांत भी हैं। नोट्स के लिए आप हमें इस नंबर पे संपर्क कर सकते हैं, nine six two eight one eight two six nine two six four nine, nine six two eight one eight two six four nine, ठीक है। इस नंबर पे व्हाट्सअप मैसेज करके नोट्स की इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं, कंप्लीट नोट्स आपको पहुंचाए जाते हैं। परामर्श के मूल उद्देश्य क्या है? नंबर एक तो स्वीकृति। परामर्श से संबंधित सभी विचारधाराएं ये मानती हैं कि परामर्श प्रार्थी को एक पूर्ण मनुष्य या मानव समझना चाहिए। व्यक्ति के लिए आदर भाव, निर्देशन और परामर्श की सभी विचारधाराएं इस बात से सहमत हैं कि व्यक्ति का आदर किया जाना चाहिए। आशा की बात करें तो सभी विचारधाराएं परामर्श के आशा के तत्व अर्थात सापेक्ष संबंधों को स्वीकार करती हैं। सीखना, परामर्श की सभी विचारधाराएं सीखने के महत्व को भी स्वीकार करती हैं। परामर्श प्रार्थी के साथ सोचना, परामर्श में प्रार्थी के लिए सोचने की अपेक्षा प्रार्थी के साथ उसके विचारों के अनुकूल सोच करके परामर्श देना सर्वमान्य सिद्धांत माना गया है। तो इस तरीके से हमने समझा कि परामर्श के मूल सिद्धांत क्या होते हैं। आज हमने तीन इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को डिस्कस किया है। इसी तरीके के और भी क्वेश्चंस आपको करवाए जाएंगे और क्लासेस कंटिन्यू है, प्लेलिस्ट बनी हुई है। क्लास कैसे लिए कमेंट करके जरूर बताइएगा। Thank you so much.